कोलकाता में महिला के साथ हुई दरिंदगी के विरोध में भोपाल के समाज सेवियों छात्र छात्राओं ने कैंडल मार्च निकालकर विरोध दर्ज कराया। उन्होंने घटना की निंदा करते हुए न्याय की मांग की है और आरोपी के लिए फांसी की सजा की मांग की है। छात्रों ने कहा कि महिलाओं की सुरक्षा को लेकर प्रदर्शन किए जा रहे हैं। राज्य हाईकोर्ट के आदेश पर इस मामले की जांच सी बी आई को सौंपी जा चुकी है। समाज सेवी और छात्र छात्राओं ने महिला सुरक्षा के लिए आवाज उठाने और न्याय की मांग की।
आज हम सब ये कैंडल मार्च कर रहे हैं। काश ऐसा होता कि हमें ये करने की ज़रूरत ही ना पड़ती। काश ऐसा होता कि वो आज सुरक्षित होती, कि उन्हें मतलब इतनी दिक्कतों का सामना ही ना करना पड़ता। इन सब चीज़ों को सुधारने के लिए कौन काम करेगा? हम सभी काम करेंगे ना। आप लड़कों को भी, सब सभी आदमियों को ये समझना चाहिए कि सब मतलब एक लड़की इंसान होती है, उसे जानवरों की तरह ट्रीट किया जाता है। मतलब हम कहीं पे निकल नहीं सकते हैं, अब मतलब काम कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, उसके बाद हम सेफ्टी के साथ, एक अच्छी सुरक्षा के साथ नहीं रह पा रहे हैं, तो फिर क्या मतलब है हमारे इतने पढ़ने लिखने का? क्या मतलब है इक्वालिटी का? जो इक्वालिटी की बात करते हैं आज हम कि इक्वालिटी मिल रही है, कोई इक्वालिटी नहीं मिल रही है, ये आप सबको भी दिख रहा है। आज क्या हो रहा है उनके साथ? तो अब वो तो चली गई ना, उनको तो कोई वापस नहीं ला पाएगा ना। उनकी फैमिली, उनकी फैमिली पे क्या गुजर रही होगी, उनकी बेटी के साथ ऐसा हुआ। अब आप सबको भी, सारे लड़कों को भी ये समझना चाहिए कि लड़कियों की सेफ्टी उनके हाथ में है और हम हम लड़कियों को भी सशक्त होना चाहिए। अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए हम सबको सेल्फ डिफेंस सीखना चाहिए, सारी लड़कियों को सेल्फ डिफेंस सीखना चाहिए, क्योंकि हर इंसान अच्छा नहीं होता है। भले ही कुछ अच्छे इंसान होते हैं पर बहुत बुरे भी लोग होते हैं, ये आज हम सब ने देख लिया है।
जैसा कि ये केस हुआ है, ऐसे लाखों केस आते हैं और कुछ महीने के बाद ये बंद हो जाते हैं। जैसे ये कैंडल मार्च हो रहा है, हो जाएगा, दो महीने तक चलेगा, फिर बंद हो जाएगा। बट हम ये चाहते हैं कि हमारे जो भाई लोग हैं वो, अब जैसा भैया ने कहा है कि लड़कियों बेफिक्र घूमें, बेफिक्र घूमने के लिए लड़कों को आगे से कदम बढ़ाना चाहिए, उनको हमारे लिए सेफ एनवायरनमेंट बनाना चाहिए ताकि हम लोग सेफ फील कर पाएँ। तो ये आप लोगों की ड्यूटी है कि हम लोग एक सड़क पे अकेले बेखौफ बेफिक्र जा पाएँ हमारे काम पर। अब तो प्रोफेशन में ऐसा हो रहा है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप लोगों से मेरी एक निवेदन है कि आप हमारे लिए ऐसे सेफ एनवायरनमेंट बनाएं ताकि हम लोगों को कोई ऐसा ना बोल पाए कि ये लड़की रात को आधी रात को ऐसे जा रही थी, इसके साथ ऐसा हुआ।
कोलकाता में हुई घटना के बाद देश भर में प्रोटेस्ट किया जा रहा था, अब भोपाल में प्रोटेस्ट किया जा रहा है।
डॉक्टर मौमिता के साथ जो कोलकाता में बीभत्स घटना हुई है, उसको लेकर आज हमने संत सनातन सेवा समागम संस्थान के बैनर तले कैंडल मार्च निकाला, मृतक की आत्मा के शांति के लिए, हमारी बहन की आत्मा की शांति के लिए, और इस प्रकार की घटनाएं देश में ना हो उसको लेकर हमने आज विरोध प्रदर्शन किया।
और ऐसे कृत्यों की मैं घोर निंदा करता हूँ। ऐसे आदमियों को चौराहे पर मारकर, सूली पर चढ़ाकर फांसी की सजा सारी पब्लिक के सामने देना चाहिए, ताकि लोगों को पता चले कि इस घिनौने कृत्य के लिए कैसी सजा होती है। सभी देखें और इस तरह के जो भी लोग विभत्स मानसिकता के लोग समाज में हैं वो डरें और समझें कि ऐसा कार्य करने से पहले दस बार सोचें और सहम जाएं। इसको लेकर हमने आज कैंडल मार्च किया। साथ ही हमारी बहनों को, बच्चियों को ये भी सब सिखाया कि अपनी रक्षा अब आप स्वयं करना सीखें। कहीं पर भी कुंफू, कराटे, ताइक्वांडो ये सब सीखें। अपने मोबाइल में हंड्रेड या जो भी नंबर आपका रहे इमरजेंसी कॉल का, वो डायल करके रखें, ताकि कोई भी घटना आपके साथ गलती से भी हो रही है तो उसको आप दबाएं। क्योंकि देखिए, हर समय माँ बाप, भाई बहन, भाई या कोई भी घर का परिवार का दोस्त आपके साथ चौबीस घंटे नहीं हो सकता। आजकल आप ऑफिस में काम करते, कॉलेज में पढ़ते, स्कूल में जाते, सभी जगह आपके साथ कहीं ना कहीं नाइट शिफ्ट, डे शिफ्ट, कभी आप मूवी चले गए, तो लड़कियां सड़क पर बेखौफ घूमना चाहिए, कोई उनकी तरफ आंख उठा के ना देख पाए। इस दिशा में काम करने की आवश्यकता है, सोचने की आवश्यकता है। जैसे लड़के रात के दो बजे अकेले निकल जाए, बेखौफ निकलते, ऐसे लड़कियां भी अपने काम से, जॉब से जब आए तो डरी सहमी ना आए, बेखौफ निकले। ये देश पुरुष प्रधान नहीं है, यहाँ पे लड़के लड़की दोनों की मान्यताएं बराबर है। और मेरा ये मानना है कि दोनों साथ मिलकर कंधे से कंधा मिलाकर आगे काम कर रहे हैं। तो इस दिशा में भी सरकार को कुछ सोचना चाहिए। कई तरह से चौकियां बने, पुलिस की गश्त तेज हो, वॉलंटियर्स लड़के अपने अपने रहें कि आज इस मोहल्ले के लड़के वॉलंटियर के रूप में खड़े रहेंगे, कल वहाँ के रहेंगे। इस तरह से कुछ नीतियाँ बने ताकि बच्चियों को, महिलाओं को, बहनों को, माताओं को सुरक्षा मिल सके। इस दिशा में सभी को मिलकर कदम उठाना चाहिए। पुनः मैं डॉक्टर मोमिता जी को श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं और सभी से आग्रह करता हूं कि इस तरह की घटनाओं को रोकने के लिए अपने लेवल पर जो जो प्रयास हो सके, जितना हो सके, आप जागरूकता फैलाएं। जय हिंद।